हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with SANGEETA में मैं SANGEETA स्वागत करती हूँ। ये हमारा BASIC TERMINOLOGY OF SOCIOLOGY का क्लास सेकंड है, जिसमें कि हम लोग बेसिक SOCIOLOGY के टर्म्स को देखेंगे, जो कि आपके आने वाले SOCIOLOGY से रिलेटेड जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं उसको आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। आप इसकी प्लेलिस्ट चैनल में जाकर GLOSSARY OF SOCIOLOGY name से देख सकते हो। तो चलिए क्लास को लेट ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आपको क्लास हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों तक इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक भी करें। तो देखिए, आज का जो हमारा फर्स्ट टर्म है वो है वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी, जिसे कि विश्व प्रणाली सिद्धांत बोला जाता है। बेसिकली ये जो थ्योरी है ये क्या बोलता है कि society industrialized capitalism became the dominant economic system leading to the globalization of capital. अर्थात यह जो सिद्धांत है ये वॉलस्टीन महोदय जी के द्वारा दिया गया था। उन्होंने बताया कि जैसे जैसे समाज के अंतर्गत औद्योगिकरण का विकास हुआ, पूंजीवाद की बढ़ोतरी हुई, तो पूंजीवाद के आने के कारण क्या हुआ कि समाज की जो आर्थिक प्रणाली है वो और ज़्यादा सुदृढ़ बन गई, जिससे पूंजीवाद के प्रभाव में आने के कारण क्या हो गया कि जो ग्लोबलाइजेशन यानी वैश्वीकरण बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया, जिसे वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी बोला जाता है। हमारा नेक्स्ट टर्म है वर्किंग पुअर यानी खराब काम। किसको हम लोग बोल रहे हैं खराब काम? The class composed of people whose work leaves them vulnerable to falling below the poverty level. अर्थात यह एक ऐसे लोगों से बना वर्ग है जिनका काम उन्हें गरीबी के स्तर से और नीचे गिरने की चपेट में छोड़ देता है। मतलब वो ऐसा काम करते हैं कि जो समाज में उसको फिर आगे बढ़ने दिए गए देगा ही नहीं। अर्थात जैसे बाथरूम साफ करने का जो काम हो गया, तो जो स्वीपर होते हैं उनका काम वो कितना भी अच्छा कर ले, लेकिन वो सोसाइटी में वो कभी आगे बढ़ ही नहीं सकते हैं। हमारा नेक्स्ट टर्म है वाइट कॉलर क्राइम यानी सफ़ेद कॉलर अपराध। Non violent crime committed by the capitalist class during the course of their occupation. अर्थात पूंजीपति वर्ग द्वारा अपने व्यवसाय के द्वारा किया गया जो अहिंसक अपराध होता है उसे वाइट कॉलर क्राइम बोला जाता है।
हमारा नेक्स्ट टर्म है वेलफेयर कैपिटलिज्म। वेलफेयर यानी कल्याण, किसका कर रहे हैं? पूंजीवाद का। A system that feature a market based economy coupled with an, an extensive social welfare system that includes free health care and education for all citizens. अर्थात ये एक ऐसा प्रणाली है जिसमें एक व्यापक सामाजिक कल्याण प्रणाली के माध्यम से जो बाजार आधारित अर्थव्यवस्था शामिल होती है, उससे क्या होता है कि जो समाज के सभी नागरिकों के लिए मुफ्त स्वास्थ्य की सुविधाएं दी जाती हैं, साथ ही साथ शिक्षा के क्षेत्र में भी उन्हें मुफ्त सुविधाएं प्रदान की जाती हैं। हमारा नेक्स्ट टर्म है वॉलेंटरी एसोसिएशन यानी स्वैच्छिक संघ। A group which choose to join in which members are united by the pursuit of a common goal. अर्थात ये एक ऐसे समूह होता है जिसमें हम शामिल होना चाहते हैं और जिसमें सदस्य एक समान लक्ष्य की खोज के साथ एकजुट होते हैं। हमारा नेक्स्ट टर्म है एंटिसिपेटरी सोशलाइजेशन यानी प्रत्याशित समाजीकरण। The learning of a new norms and value in anticipation of a future role. अर्थात भविष्य की भूमिका की प्रत्याशा में नए मानदंडों को और नए मूल्यों की जो हमारे सीख होती है उसे कहा जाता है एंटिसिपेटरी सोशलाइजेशन। हमारा नेक्स्ट टर्म है अपार्थाइड यानी रंगभेद। A social system in which there is total separation of the races. अर्थात रंग भेद, जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि यह एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था होती है जिसमें जातियों को पूर्ण क्या किया जाता है, एक समाज से अलग कर दिया जाता है, उनके रंग के आधार पर, उनकी जाति के आधार पर उनको अलग कर दिया जाता है। हमारा नेक्स्ट टर्म है अपीयरेंस यानी दिखावट। हम किस प्रकार से समाज के अंतर्गत खुद को प्रदर्शित करते हैं, the way we look physically to other people. अर्थात हम किस प्रकार से अपना शारीरिक रूप से दूसरे को दिखाते हैं वो अपीयरेंस के अंतर्गत आता है। हमारा नेक्स्ट टर्म है ऑथराइजेशन। अर्थात क्या बोल रहा है कि ये एक अधिनायकवाद है, ये political system that does not allow citizen to participate in government. अर्थात ये अधिनायकवाद क्या बोल रहा है कि एक ऐसी राजनीतिक व्यवस्था है जो नागरिकों को सरकार में भाग लेने की अनुमति नहीं देती है। आज का हमारा ना लास्ट टर्म है बिलीफ यानी विश्वास। तो ये एक ऐसी स्पेसिफिक आइडिया है that people feel to be true, यानी एक विशिष्ट विचार जिससे लोग क्या होते हैं, सच को मानते हैं। तो आई होप आपको आज की क्लास हेल्पफुल लगी होगी। इसी प्रकार से मैं और जो, जो टर्म्स है वो आपके पास लेकर आती रहूँगी सीरीज़ वाइब में। तो मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का थैंक यू.